हेलो एवरीवन, मैं बिपांशी गोस्वामी। आज का डेट है फिफ्थ June 2020। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो आज के Current Affairs है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और हमारा जो वेबसाइट जो है Study Rise का, उसको हाल ही में लॉन्च किया गया है, जिसमें आपको 2020 के जो Current Affairs है मार्च, अप्रैल और मई के, उसके कंपाइलेशंस मिल जाएंगे। और यहाँ जो है आपको धीरे-धीरे हमारी जो चैनल में जो वीडियोस या इन्फॉर्मेशन है उसके सभी के कंपाइलेशंस मिलना शुरू हो जाएगा। तो इसको चेक करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसका जो लिंक है मैंने नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और यहाँ अभी सेल चल रही है और बहुत ही कम रेट में ये आपको उपलब्ध होगा, तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद भी सकते हैं इधर से। तो प्लीज़ इसको चेक करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के डिस्कशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आज का पहला जो टॉपिक है वो है यूनियन कैबिनेट ने जो है अभी फार्माकोपिया कमीशन के री एस्टेब्लिशमेंट के लिए अप्रूवल दिया है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो यूनियन कैबिनेट ने जो है, जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा अध्यक्षता की गई थी, तो यूनियन कैबिनेट ने अभी जो कि इंडियन मेडिसिन एंड होम्योपैथी के लिए जो फार्माकोपिया कमीशन है उसके री एस्टेब्लिशमेंट के लिए अप्रूवल दिया है। और ये जो कमीशन जो है वो अभी आयुष मिनिस्ट्री के अंडर एक सब ऑर्डिनेट ऑफिसर के तौर पे स्थापना की जाएगी इसकी, इस कमीशन की। और टू सेंट्रल लेबोरेटरीज जो है, जिनको 1975 में गाज़ियाबाद में इसको एस्टेब्लिश किया गया था, pharmacopoeia laboratory for Indian medicine PLIM and homeopathic pharmacopoeia laboratory HPL। तो ये जो है इन दोनों को भी अभी फार्माकोपिया कमीशन में मर्ज किया जाए, जाएगा, यानी कि मिलाया जाएगा। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है डब्ल्यू एच ओ ने जो है अभी H C Q trial to find COVID nineteen treatment उसको अभी रिस्टार्ट करने के लिए डिसाइड किया है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जो है अपना जो सॉलिडरिटी ट्रायल का जो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन एच सी क्यू का पार्ट है उसको रिस्टार्ट करने के लिए डिसाइड किया है। और डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ये जो ट्रायल जो है ये अभी कोविड नाइन्टीन के लिए आ, उसके ट्रीटमेंट को खोजने के लिए एक ग्लोबल एफर्ट है। और डब्ल्यू एच ओ ने जो है पहले इसको सस्पेंड किया था, जो कि मतलब द लैंसेट में जो एक जो स्टडी पब्लिश हुई थी उसी के बेस्ड पर अपने ट्रायल के एच सी क्यू सेगमेंट को सस्पेंड कर दिया था, जिसमें हॉस्पिटलाइज जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स हैं उन पर एच सी क्यू के इफेक्टिवनेस पर सवाल उठे थे। और स्टडी में ये मेंशन किया गया था कि it had failed to find any benefit of H C Q और C Q and anti malarial drug in the treatment. तो ट्रीटमेंट में जो है अभी एच सी क्यू और C Q and anti malarial drug जो है उसके कोई बेनिफिट मतलब खोजने में ये विफल रहा है, ऐसा इसमें उल्लेख किया गया था। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने जो है अभी जो कि लैंडमार्क जो डिफेंस पैक्ट है आफ्टर ऑनलाइन सबमिट उसको साइन किया। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। फोर्थ June 2020 को इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने जो है अभी एक लैंडमार्क एग्रीमेंट किया है और ये जो है ये अभी जो कि दोनों ही देशों के बीच में जो टाइज जो है उसको व्यापक बनाने के लिए और छः जो पैक्ट्स जो है सिक्स मोर पैक्ट्स जो है उसके अलावा भी जो लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए जो मिलिट्री बेसिस को री रेसिप्रोकल एक्सेस है उसको अलाउ करेगी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है गवर्नमेंट ने जो है अभी जो कि आईबीसी के अमेंडमेंट का जो एक जो प्रपोजल जो था उसको क्लियर किया है और ऑर्डिनेंस जो है बहुत ही जल्द मतलब मिलने की ये मतलब आशा की जा रही है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है अभी एक जो proposal to amend the insolvency and bankrupt code जो है आईबीसी का उसको अप्रूवल दिया इस प्रपोजल को ताकि जो because of the loan default triggered by the COVID nineteen crisis जो कि मतलब अभी कंपनीज के दिवालिया से मतलब प्रिवेंट करने के लिए इसको किया गया है और इसको अप्रूवल दिया गया है। एक जो ऑर्डिनेंस जो है उसको अभी बहुत जल्द ही मतलब इशू करने की उम्मीद है और ये जो है ये अभी गवर्नमेंट को एम्पावर करेगी to exclude COVID nineteen related debt from the definition of default under the code. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है वो अभी ट्विन सबमिट को जनवरी 2021 में होस्ट करेंगे। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। जनवरी के सॉरी 2021 के जो जनवरी है उसमें अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है एक जो यूनिक ट्विन सबमिट है उसको होस्ट करेंगे और वर्ल्ड बडी जो है उन्होंने थर्ड June 2020 को ये अनाउंसमेंट किया था, ये घोषणा किया था। यूनिक ट्विन सबमिट जो है उसको अभी स्विट्ज़रलैंड के डावोस में आयोजित किया जाएगा एक थीम के साथ द ग्रेट रिसेट। और fifty first W E F summit जो है उसमें अभी जो कि मेन इवेंट के दौरान दुनिया भर से 400 सिटीज़ में वर्चुअल लिंक अप्स के साथ वाइडर पार्टिसिपेशन देखने की उम्मीद है इसमें और ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है आर्सेनियम एल्बम होम्योपैथिक ड्रग जो है उसको अभी आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा रिकमेंड किया गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने जो है अभी एक जो होम्योपैथिक ड्रग जो है आर्सेनियम एल्बम उसको रिकमेंड किया है और कोविड नाइन्टीन के प्रिवेंटिव यूज़ के लिए इसको रिकमेंड किया गया है। और ड्रग जो है उस, उसको अभी डिस्टिल्ड वाटर में इसको आर्सेनिक को मतलब डिस्टिल्ड वाटर में सॉरी डिस्टिल्ड वाटर में आर्सेनिक को गर्म करके इसको बनाया जाता है इस ड्रग को। The this process of heating is repeated for three days till the water has less than one percent of arsenic. और इसको जो है अभी बॉडी के लिए करेक्ट इन्फ्लामेशन के तौर पे माना जा रहा है और ये जो है ये कॉफ, कोल्ड और डायरिया से प्रिवेंट करने में हेल्प करती है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है annual report of periodic labour force supply. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Third June 2020, third June को जो है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने जो है अभी जो कि पीरियडिक लेबर फोर्स सर्वे का जो एनुअल रिपोर्ट है उसको लॉन्च किया है। और सर्वे के अनुसार जो वर्कर पॉपुलेशन रेशियो जो है वो अभी 2017 टू 18 में 34.7% की तुलना में 35.3% ये बढ़ गया है। और अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो अभी 5.8% तक मतलब ये गिर गया है in the period July 2018 to June 2019 as compare to 6.1% in the same period 2017-18। और लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन का जो रेट जो है वो अभी 2017-18 में 36.9% की तुलना में 37.5% ये बढ़ गया है। और सर्वे ने ये भी, सर्वे में ये भी मतलब पाया गया है कि वर्कर पॉपुलेशन जो है वो अभी 2017-18 ईयर में जो 34.7% की तुलना में 35.3% तक ये पाया गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है डीआरडीओ ने जो है अभी सुमेरु पैक्स को डेवलप किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने जो है अभी सुमेरु पैक्स को डेवलप किया है ताकि जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट वेयरर्स है उनके जो पसीना जो है उसको कम करने में हेल्प कर सके। और डीआरडीओ साइंटिस्ट ने जो है ये पाया है कि पीपीई वेयरर्स जो है वो बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करता है थर्टी मिनट्स के बाद, ये मतलब थर्टी मिनट्स से ज़्यादा उसके बाद जो अगर ये अगर पहने रहते हैं तो उसके बाद जो है वो लोग बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करते हैं पीपीई वेयरर्स, पीपीई वेयरर्स। तो इसके लिए ये मतलब खोजा गया है, ये डेवलप किया गया है। और they start sweating and this worsens the situation. और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए पर्सनल एयर सर्कुलेशन सिस्टम को जो है डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वह legendary film maker Basu Chatterjee का जो है अभी निधन हो गया है हाल में, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। फोर्थ June 2020 को legendary film maker Basu Chatterjee जो है एज रिलेटेड हेल्थ इश्यूज की वजह से उनका देहांत हो गया है। उनका एज था 93 और बासु जो है रिपोर्टेडली उनके जो सेंटा क्रूज जो रेसिडेंस है उसमें मतलब नींद में ही उनकी मौत हो गई। और उनके डेथ का जो ये जो न्यूज़ जो है उसको अभी अशोक पंडित जो कि president of the Indian Film and Television Directors Association IFTDA जो है उनके द्वारा ये कंफर्म किया गया उनके डेथ के न्यूज़ को। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then next जो टॉपिक है वो है अमेरी आइस शेल्फ जो कि 2021 तक ये 24% तक बढ़ जाएगा। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो National Centre for Polar and Ocean Research ने ये प्रेडिक्ट किया है कि अमेरी आइस शेल्फ जो है वो अभी 2021 तक 24% तक एक्सपेंड हो जाएगा और आइस शेल्फ जो है वो अभी 2026 तक ये 24% तक मतलब बढ़ जाएगा, एक्सपांड होगा। और NCPOR observation जो है वो अभी 16 ईयर लॉन्ग सैटेलाइट ऑब्जर्वेशंस के बेस्ड पर है जो कि 60,000 square kilometre of the Amery ice shelf को कवर करता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है magnetic field of solar corona जो है उसको अनवेल किया गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो University of Hawaii Institute for Astronomy के जो रिसर्चर्स जो है उन्होंने अभी जो कि interplanetary space of the sun जिसको सोलर कोरोना कहते हैं उसको स्टडी किया है। और चार्ज पार्टिकल्स जो है, चार्ज पार्टिकल्स वो अभी जो कि सन के जो सरफेस है उससे रेडिएट करता है और जिसको सोलर वाइंड कहते हैं। और पार्टिकल्स जो है वो अभी एंटायर सोलर सिस्टम में एक्सपांड और फील होता है। और प्रॉपर्टीज़ ऑफ सोलर कोरोना जो है, सोलर कोरोना के जो प्रॉपर्टीज़ है वो कम्प्लीटली वो डिपेंडेंट है magnetic field of the sun. तो सन के जो मैग्नेटिक फील्ड है उस पर ही ये कम्प्लीटली डिपेंडेंट है ये सोलर कोरोना के प्रॉपर्टीज़। और ये मैग्नेटिक फील्ड जो है वो अभी इंटीरियर में प्रोड्यूस करता है और आउटवर्ड में ये एक्सटेंड होता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है oil spill in the Arctic region of Russia. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो रशिया ने जो है अभी ऑयल स्पिल जो हुआ है अंबरनया रिवर में, उसी के वजह से स्टेट ऑफ इमरजेंसी का डिक्लेयर किया है। और सरफेस ऑफ द रिवर जो है वो क्रिम्सन रेड में बदल गया है। और अंबरनया रिवर जो है वो एनवायरमेंटली सेंसिटिव आर्कटिक ओशियन में बहता है। और थर्मो इलेक्ट्रिक पावर जो प्लांट है, एक जो मतलब नॉरिल्स के जो थर्मो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है उसको अभी पार्माफोर्ट पर सॉरी पार्माफ्रॉस्ट पर इसको बनाया गया है।
और परमाफ्रॉस्ट जो है अभी क्लाइमेट चेंज और जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसी के वजह से ये कमज़ोर हो गया है। This led to the sinking of the pillars that supported to the fuel tank to sink. और जो कि the loss of containment led to 20,000 tons of diesel oil into the Ambarnaya river. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2020। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2020 को जो है पूरी दुनिया में 5 June 2020 को मनाया जाता है। और एक emphasis with an emphasis on the need to care for nature and humanity. और वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो है उसको हर साल अभी जो कि एनवायरमेंटल इश्यूज़ पर जो ग्लोबल अवेयरनेस है उसको बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है हर साल। और इस साल का जो थीम जो है वो है बायोडाइवर्सिटी, मतलब इस साल का जो एनवायरनमेंट डे का जो थीम है वो बायोडाइवर्सिटी है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है, कल हम फिर मिलते हैं नए Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारे चैनल को देखते रहिएगा, Like Share और Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आप, आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए। और जो मतलब हमारे जो वेबसाइट जो है उसको भी चेक करना प्लीज़ मत भूलिएगा, और प्लीज़ हमारे चैनल को Like Share Subscribe करना मत भूलिएगा। तो टेक केयर, जय हिंद।